बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज के वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र B.Com 3rd year में है, B.Com 3rd year का कॉर्पोरेट Accounting का पेपर है, आप देख रहे हैं। इसमें हम 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करेंगे और जिनका पेपर अभी होने वाला है, याद रखना एग्जाम से दो दिन पहले आपको जो जो क्वेश्चन पढ़ना है मैं आपको बता रहा हूँ, आप केवल सत्तर परसेंट यहाँ से ला सकते हैं, मतलब पास होने की गारंटी दे सकते हैं यहाँ से हम लोग कि आपको पास हो जाओगे सौ परसेंट, ठीक है। और आप चाहते हैं कि मैं टॉपर बनूं, सत्तर परसेंट प्लस पचासी परसेंट, अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट लेके आऊं, तो आपको मैंने तीन से चार महीने पहले एक वीडियो पब्लिश की थी, उसकी प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। प्लेलिस्ट लिखा होगा उस पर, high school, inter, BA, BSc, BCom playlist link इस तरीके से होगा, उस पर टच करना, प्लेलिस्ट मिल जाएगी और ऊपर नीचे करके आप प्लेलिस्ट देख सकते हो, ठीक है। या फिर आप क्या करेंगे, प्लेलिस्ट यदि आपको कोई दिक्कत आ रही है ढूंढने में तो आप paperhacker dot in website पर जाएंगे, जिसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। उस पर टच करने के बाद आप paperhacker dot in website पहुंच जाएंगे और वहां एक, एक बटन होगा, B.Com 3rd year लिखा होगा, जिसमें B.Com 3rd year इस तरीके से लिखा होगा। आप उस बटन पर टच करना और वहां आपको नोट्स मिल जाएंगे और MCQ क्वेश्चनों के भी नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। आप वहां देख सकते हैं। चलो अब बात करते हैं कि आप किस तरीके से, आप मुझसे सभी लोग वादा करेंगे कि आप अपने जितने दोस्त हैं, मेंबर्स हैं, उन सभी को बता देंगे कि भाई Paper Hacker YouTube channel के जो क्वेश्चन बताए जा रहे हैं आप उन्हीं क्वेश्चनों को ध्यान से पढ़ के चले जाते हैं तो आप पास हो जाओगे बहुत अच्छे नंबर से, समझ रहे हैं ना। तो लास्ट एक टॉपिक देखा जाए, लास्ट एक पॉइंट देखा जाए, लास्ट एक टारगेट देखा जाए तो वो Paper Hacker है, ठीक है। आपका एक ऐसा टारगेट जो आपको सही टारगेट तक पहुंचाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बात करने वाले कंपनी के अंश और प्रकार के बारे में। पहला क्वेश्चन आपके बुक नोट्स गेस पेपर में है तो टिक लगा लीजिए। इस क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ के जाना है। कंपनी के अंश के प्रकार क्या है, अंश की परिभाषा ये देख लेना, ठीक है। और साथ ही साथ निर्गमन, अंश का निर्गमन किस तरीके से होता है, अंश के हरण क्या होता है, अंश के हरण उनके प्रकार के बारे में। भारतीय कंपनी अधिनियम जो उन्नीस सौ छप्पन में आया था उसकी एक धारा थी अस्सी, अस्सीवीं धारा के बारे में आपको याद कर लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऋण पत्र में संशोधन विधि, मान लीजिए आपने कहीं से ऋण लिया, ऋण का मतलब है कर्जा लिया, तो उसमें संशोधन विधि क्या है, ठीक है। और ऋण पत्र धारी और अंशधारी दोनों में आपसे अंतर पूछ लेता है, पढ़ के जाइएगा। ये ऐसे क्वेश्चन है जो आप एक बार पढ़ लेते हो तो आप इन क्वेश्चनों को बना बना के करके आओगे, ठीक है। चलो यहाँ है चिट्ठी और लाभ, देखो कह रहे हैं यहाँ चिट्ठी एवं लाभ हानि खाते में, खाते के सूक्ष्म से आप क्या अवश्य है उनकी नमूना बताइए, ये आपको बताना है। और यहाँ है ख्याति की परिभाषा, आवश्यकता, कारक, अंशों की, यहाँ कह रहे हैं अंशों का मूल्यांकन और प्रकार के बारे में देख लेना है, ठीक है। और यहाँ है संपत्ति मूल्यांकन विधि की कठिनाइयों के बारे में क्या होता है, आयन मूल्यांकन क्या होता है ये आप देखेंगे। कंपनी के एकीकरण के बारे में आप याद कर लेना, एकीकरण और जो सम्मिलन होता है उनमें क्या होता है, मतलब उनकी परिभाषा क्या है, उनके उद्देश्य क्या होते हैं, उनके बारे में आप पढ़ के जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रय प्रतिफल की गणना, इस तरीके को क्वेश्चन देख लेना। बहा वह पुनर्निर्माण के बारे में और आंतरिक पुनर्निर्माण जो होता है वो किस तरीके से होता है, इन दोनों को याद कर लेना। यहाँ पूर्वाधिकारी लेन लेनदार जो होता है, यहाँ कुछ क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है। पूर्वाधिकार लेनदार के बारे में इस शॉर्ट में क्वेश्चन बनेगा। और आंतरिक प्रकार, देखिए यहाँ बोला गया आंतरिक प्रकार जो कह सकते हैं प्रश्न है, आंकिक प्रश्न यहाँ बनते हैं। इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो भी है वो आप हमारे नोट्स एमसीक्यू द्वारा जो नोट्स हैं एमसीक्यू बन रहे हैं या फिर आपका रिटन एग्जाम बन रहा है तो हमारे वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, paper hacker dot in website पर जाकर, ठीक है। अब यहाँ नीचे जाइए, यहाँ कह रहा है अंश पूंजी की परिभाषा, अंश पूंजी क्या होती है और अंश पूंजी के वेद कितने हैं वो आपको बताना है, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद में निर्गत ऊपर बता चुका हूँ, अंशों के प्रमेय के बारे में। याचना, याचना क्या होती है, किस प्रकार की जाती है, उनके नियम बताइए, उन नियमों के बारे में याद कर लेना। याचना के क्या है, वह याचना क्या होती है, वार्षिक जो आहरण द्वारा एक कंपनी कह रहा है एक कंपनी का परिवर्तन कैसे होता है, और खुले बाजार में ऋण पत्रों के क्रय द्वारा संशोधन को समझाइए, ये क्वेश्चन आपको याद करके जाना है, ठीक है। और लाभ हानि नियोजन, देखो यहाँ बोला गया है लाभ हानि नियोजन खाता क्या होता है, आप इसको पढ़िए। आंतरिक पुनर्नियोजन का निर्माण मैं ऊपर बता चुका हूं, तो यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं, बस यही पढ़ के चले जाना। 2022 में यहीं से क्वेश्चन आ जाएंगे, बाहर कुछ और नहीं पढ़ना है। और जो तीन से चार महीने पहले जो क्वेश्चन मैंने डाल रखे हैं उस वीडियो को जरूर देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, अच्छे से पढ़ लो। प्लेलिस्ट बना रखी है तीन से चार महीने की, और ये कोई प्लेलिस्ट नहीं बना रहा। आप B A by paper hacker, B S C by paper hacker, जितने हमारे चैनल हैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, सभी चैनलों का आप जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching, bye bye.